Hi friends, मैं Ram Chandra Prajapati आप सभी लोगों का आपके अपने channel RS online zone में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आपके पास max life insurance की कोई policy है और आप अपने policy में अपना रजिस्टर्ड mobile number change करना चाहते हैं या update करना चाहते हैं तो दोस्तों आज मैं आपको अपने वीडियो में वो तरीका बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने mobile number को change कर सकते हैं या update कर सकते हैं। max life insurance से रिलेटेड मैं अपने सभी वीडियोज़ का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जाके मेरे सभी वीडियोज़ को देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपने mobile या computer में गूगल ओपन कर लीजिए। उसके बाद सर्च बॉक्स में max life insurance लिख के सर्च कीजिए। इस पेज में थोड़ा सा नीचे आ जाइए। यहाँ पे आपको max life insurance के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। थोड़ी ही देर में max life insurance की ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगी। दोस्तों, अगर आप ये काम अपने mobile पे कर रहे हैं तो अपने mobile को डेस्कटॉप मोड में सेट कर लीजिए। उसके बाद कस्टमर लॉगिन वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप अपने policy में रजिस्टर्ड mobile number भर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ भर दीजिए। अगर आप अपने policy पे रजिस्टर्ड mobile number पे व्हाट्सएप चलाते हैं और अपने व्हाट्सएप पे अपने policy से रिलेटेड update चाहते हैं तो यहाँ पे चेक बॉक्स पे टिक कर दीजिए। उसके बाद कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। थोड़ी ही देर में आपके रजिस्टर्ड mobile number और रजिस्टर्ड email id पे चार डिजिट का एक ओटीपी भेज दिया जाएगा। उस ओटीपी को दोनों में से किसी से देख के यहाँ पे भर दीजिए। ओटीपी भरने के बाद लॉगिन वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। थोड़ी ही देर में आप अपने policy के अकाउंट में लॉगिन हो जाएंगे। दोस्तों, आपसे मेरा एक छोटा सा अनुरोध है, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके बाद बेल आइकन की घंटी को दबा दीजिए, जिससे कि मेरे आने वाली नई नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। अगर मेरे वीडियो से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो मेरे कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर करें। आपके सभी कमेंट्स और सजेशंस का मेरे चैनल पे स्वागत है। अब व्यू policy details वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। आपके स्क्रीन पे आपके policy का डिटेल आ जाएगा।
उसके बाद पर्सनल वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। इस यहाँ पे आपके policy में रजिस्टर्ड mobile number दिखने लगेगा। इस नंबर को अगर update करना है या change करना है तो एडिट वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। अपने policy में जो नया नंबर आप रजिस्टर करना चाहते हैं, यहाँ पे वो नया नंबर भर दीजिए। उसके बाद change mobile number वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। एक कंफर्मेशन मैसेज आएगा, कंफर्म वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। आपके रजिस्टर्ड mobile number और रजिस्टर्ड email id दोनों पे चार डिजिट का एक ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को दोनों में से किसी में से देख के यहाँ पे भर दीजिए। उसके बाद update माई डिटेल्स वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। थोड़ी ही देर में आपके स्क्रीन पे your mobile number has been successfully updated का मैसेज आ जाएगा। दोस्तों, इस तरीके से आप अपने policy में किसी भी mobile number को change कर सकते हैं या update कर सकते हैं। Thank you.